Hare Krishna, Srimad Bhagavatam canto one chapter two श्लोक नंबर ट्वेंटी फोर। पार्थिवाद्यारुणो धूमः। तस्मादग्निस्त्रयीमयः। तमसस्तु रजस्तमस्मात्सत्त्वं यद्ब्रह्मदर्शनम्। पार्थिवाद्यारुणो धूमस्तस्मदग्निस्त्रयीमयः। तमसस्तु रजस्तं तस्मात् सत्त्वं यद्ब्रह्मदर्शनम्। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद, ईंधन पृथ्वी का रूपांतर है, लेकिन धुआँ ईंधन से श्रेष्ठ है। अग्नि उससे भी उत्तम है, क्योंकि अग्नि से, यानी वैदिक यज्ञों से, हमें श्रेष्ठतम ज्ञान के लाभ प्राप्त हो सकते हैं। इसी प्रकार रजोगुण तमोगुण से श्रेष्ठ है, लेकिन सत्वगुण सत्व सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि सत्व से मनुष्य परम सत्य का साक्षात्कार कर सकता है। तो इसमें भगवान ने, इसमें भागवतम में बहुत सुंदर एनालॉजी दिया है कि तीनों गुण जो है इसमें सबसे श्रेष्ठ सत्वगुण क्यों है? क्योंकि सत्वगुण से हम भगवत साक्षात्कार कर सकते हैं। तमोगुण से श्रेष्ठ है रजोगुण रजोगुण से श्रेष्ठ है सत्वगुण। जैसे कि ईंधन ईंधन से श्रेष्ठ है धुआँ और धुआँ से श्रेष्ठ है अग्नि, क्योंकि अग्नि जब हम जलाते हैं, यज्ञ करते हैं तो हम श्रेष्ठतम ज्ञान लाभ कर सकते हैं, यानी भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं। तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी बताते हैं, जैसा कि पहले कहा जा चुका है, भगवान की भक्ति से ही इस जगत के बद्ध जीवन से छुटकारा प्राप्त किया जा सकता है। भगवान की भक्ति के अलावा और कोई भी उपाय कीजिए, भगवत साक्षात्कार नहीं कर सकते और ना ही भवबंधन से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। इसके आगे यहाँ पर यह बताया गया है कि मनुष्य को सत्व पद तक ऊपर उठना होता है, जिससे वो भगवान की भक्ति के योग्य बन सके। तो सत्वगुण में ऊपर उठने के लिए हमें जो कलयुग के लिए स्पेशली कलिसंतरण उपनिषद में, यहाँ तक कि ब्रह्मयाम मंत्र में और बहुत सारे जगह पे भी शास्त्रों में वर्णन है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे, इस महामंत्र का जप करना चाहिए।
और इस प्रकार हम सत्वगुण तक पहुँच सकते हैं। यानी ये मंत्र जब हम जप करने लगते हैं, भगवान की कृपा हम पर होती है। और हम जब प्रयास करते हैं कि जो तामसिक है, मांस हम छोड़ दें, नशा छोड़ दें, जुआ खेलना छोड़ दें या अवैध यौन संबंध छोड़ दें, तो ये अपने आप हो जाता है और भगवान की कृपा से, क्योंकि हम प्रयास करते हैं। ऐसा नहीं कि अच्छा मैं माला करता रहूँ, अपने आप जब विरक्ति आएगा आएगा, नहीं, हमें खुद भी प्रयास करना है। तो ये बहुत ज़रूरी है, तब हम सत्वगुण तक ऊपर उठ सकते हैं। तो इस प्रकार हम भक्ति के योग्य बन सकते हैं। किंतु यदि प्रगति में बाधाएं आए तो सक्षम गुरु के निर्देशन से तमस पद से भी धीरे धीरे सत्व तक उठा जा सकता है। एकदम से सत्वगुण में नहीं आ सकते तो तमोगुण से रजोगुण, रजोगुण से सत्वगुण आ सकते हैं। अतः निश्चल व्यक्तियों को चाहिए कि प्रगति के लिए प्रामाणिक दक्ष गुरु के पास जाए। दक्ष मतलब जो परंपरा से हो, वैष्णव परंपरा से हो और प्रामाणिक हो और जो जो चौबीसों घंटे भगवान कृष्ण की सेवा में निमग्न रहते हो, ऐसे गुरु के पास जाए। उन्हें तमस, रजस या सत्व किस, की किसी अवस्था से भी मुक्ति पद तक जो ले जा सकते हैं। क्योंकि सत्वगुण में भी हम सत्वगुण में आते हैं तो भगवत भक्ति हमें मिलती मिलती है या भगवत भक्ति जो है हम कर सकते हैं सत्वगुण में, लेकिन हमें सत्वगुण से भी ऊपर कौन ले जाएंगे? शुद्ध सत्व गुण जिसे कहते हैं, सत्वगुण से भी ऊपर यानी गुणातीत, तो कौन ले जाएंगे? स्वयं गुरु जो भगवान के प्रतिनिधि है। अतएव यह मानना भूल होगी कि ईश्वर का कोई गुण या कोई भी रूप समान रूप से लाभप्रद होगा। विष्णु के अतिरिक्त माया के वशीभूत होकर सारे भिन्नांश प्रकट होते रहते हैं। अतएव माया के विविध रूप जीव को उस सत्व पद तक उठने नहीं देते जो मनुष्य को भवबंधन से छुड़ाने वाला है। देखिए, कृष्ण से ही हर कोई, कृष्ण से ही विष्णु है, कृष्ण से ही बाद में देवता, मनुष्य और अनेक जीवात्माएं हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई देवता की आराधना करते हैं तो वो जन्म मृत्यु के बंधन से छुटकारा नहीं पा सकते। केवल विष्णु, कृष्ण, राम, जो भी विष्णु तत्व है वही ऐसा कर सकते हैं। असभ्य जीवन अवस्था या निम्न पशु जीवन तमोगुण द्वारा नियंत्रित है। मनुष्य की सभ्य अवस्था जिसमें उसे नाना प्रकार के लाभों की कामना रहती है, रजोगुणी अवस्था है, यानी अनसिविलाइज्ड लाइफ है तो तमोगुण, सिविलाइज्ड है लेकिन भौतिक इच्छाएं है तो रजोगुण। और इस अवस्था में भगवान की रंच मात्र अनुभूति हो पाती है। तमोगुण में तो बहुत मुश्किल है, लेकिन रजोगुण में थोड़ा सा अनुभूति होती है, जो दर्शन, कला या चारित्रिक एवं नैतिक सिद्धांतों से युक्त संस्कृति के रूप में प्रकट होती है। किंतु सत्वगुण जो है इससे भी उच्चतर गुणावस्था है, रजोगुण से भी उच्च है, जिससे भगवत साक्षात्कार में वास्तविक सहायता मिलती है।
दूसरे शब्दों में ब्रह्मा, विष्णु तथा हर, यानी शिव जी, हर मतलब शिव जी, नामक अधिष्ठाता देवों की विभिन्न पूजा विधियों तथा उनसे प्राप्त होने वाले फलों में गुणात्मक अंतर होता है। तो फल में अंतर होता है, जैसे भौतिक फल तो देवता दे सकते हैं, लेकिन अगर मुक्ति देना है तो कृष्ण ही दे सकते हैं, यानी विष्णु ही दे सकते हैं। तो इसलिए हमें भगवान विष्णु की, कृष्ण की आराधना करनी चाहिए और तभी हमें सर्वोत्तम सिद्धि प्राप्त हो सकता है। धन्यवाद। हरे कृष्ण।